तो यह है आर्क 200 welding machine एन इसे में जो फाल्ट है वो है वन टच OC का तो ऐसे फाल्ट को कैसे रिपेर करना है फाल्ट को कैसे फाल्ट करना है पुरा सिखाऊंगा पुरा पताऊंगा आपको step by step बड़ उससे पर आपको दिखा जाता हूं यह पर चालू करके machine को किसमे किस ट्राप करना दूसरे बने आप अर्क बना और तीसरे बने आप OC का एंडिकेटर है पर चालू हो चुका है आप देख पा रहोंगे एज देंसकते हैं यहाँ पर एक से दो बात टॉच करने में हमारे आप चालू हो जाता है सब से पहले आपको मालिम होने चाहिए जो आपका OC का यह जो वायर आप देख पार होगे, उसको मैंने आपटा चेंज किया हूँ, यह वायर हमारा feedback का है, जो कि Sun से छाता है, यह हमारा Sun है आप दे सकते हो, यह आपको हर welding बसकी में देखने को मिल जाएंगा, 90% welding में आपको इस type को देखने को मिल जाएंगा, जो कि हमारा Sun का रहता मैं आपको दिखाते हूँ मैं आपको दिखाते हूँ जो अमारा संड का वायर है वो उपर हमारी driver card में यह वाला यह रहता है हमारा earthing का जो के resistance से होते हुए जाता है मैं आपको दिखाता हूँ यहां से समझ में नहीं आ रहा हूँगा उस set सा आपको दिखा देता हूँ यहां से आप देख सकते हो यह देख पारूँ यहां पर यहां पर ब्लू वाला वायर है वो रेजिश्चन से होते हुए वो जाता है हमारी earthing पर यहां पर यहां पर आप देख पारूँगे मैंने आपकर संड के तीनो वायर को चेंच कर दिया हूँ जोकि हमारा फीडबक कर रहा था जोकि हमाँ द्राइवर कार दिया हो यहा向 पर देख पारूँगे पर दोस्तों यहां पर आप देख पारूँगे जो हमारी आइसी है CA 3140 जो कि आपकी OC के इंडिकर्टर को बन चालू करने में मदद करती है अगर आपकी welding machine में कोई फार्ट हो तो एंड यहां पर आप देख पारूँगे जो हमारी हमको देखने को मिल जाएंगे कि एक से दो बार यहां पर चालू होंगे और आर्क बनेंगा दो उसके बाद यहां पर हमारा उसरी के इंडिकर्ट आप चालू हो जाएंगा एंड जो अब रेजिस्टन देख पारूँगे यहां पर 330 के का है तो इसको मैं यहां से निकाल दिया हूँ तो मैं यहां पर 330 के के रेजिस्टन्स को को लगाने बाला हूँ यह वाला जो कि quarter watt का आप दे सकते हो एंड इसकी color coding भी आप यहां पर दे सकते हो डवल और यहां पर यहां पर तो इसको मैंने आप लगा देख पार होंगे और मैंने इसको पुरा साफ कर दिया हूँ यह आप देख पार हूँ रेजिस्टेंस को जो कि 330 केका है मैं इसको यहाँ पर लगा चुका हूँ और इसके बाद में दोस्तों अगर श्टापको फार्ट आता है आपकी वेल्डिंग मसीन में अगर आपको उसी का इंडिकटर आपर चाल हो जाता है तो दोस्तों जो आपके IC CA 3140 नमबर की तो उसको आपके आपके चेंज करना पड़ेगा विगाउस आपको डायगोड होके होंगे संट होके होंगा फिर भी श्टापको फार्ट आता है तो जो आपके IC वो यहाँ पर खराब होती है तो जो कि यह आपको नाम नहीं लिखा हुआ इसका नाम में पर देखते होंगे जो मेरा आर्क हो है आपको प्रोपर बंदाए की नहीं बनता एंड जो मेरा उसका इंडिकरेटर हो है आपको चालू तो नहीं होता तो मैं आपको सामने मार के दिखाता हूँ प्रेटिकल करके मेरी उतनी है यहाँ पर वेल्डिंग मसिन चलाने की बाट में आपको सामने आपको चालू नहीं हो रहा है अगर आपकी वेल्डिंग मसिन में ओसी का इंडिकरेटर है आपको चालू रहता है तो मैंना आए बटर पर लेंग दिया हूँ आप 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 जाके चैक आउट कर सकते हो तो आप लोगकर समझना आगया होंगा तो बस आज और जो में जबकी दिपाद आपको अंथा और आपको सम्झना आपको चैना आतमुर दिया हो प्रस कि आपको चैना आपको परता है तो आपको आपको आवे लो आपको.